सेंस ये वीडियो बियर्ड्स पे एक ULTIMATE गाइड होने वाली है। Patchy beard के लिए बेस्ट हैक्स और स्पेशली आपके फेस पे कौन सी BEARD बेस्ट लगेगी, इन सब का डिस्कशन करेंगे आज इस स्पेशल वीडियो में। और वीडियो के बिल्कुल एंड की बोनस टिप में मैं आपको वो बेस्ट मेथड्स और होम रेमेडीज बताऊंगा जिससे कि अगर आपकी Patchy beard आती है तो 110% गारंटीड आपकी यूनिफॉर्म अच्छी thick beard की ग्रोथ स्टार्ट हो जाएगी। तो उसके लिए ये स्पेशल वीडियो पूरी एंड तक देखना यार। Point one, best approach to grow a beard. अब देखिए यार, अगर आपकी Patchy beard है मतलब आपके फेस पे फेशियल हेयर्स तो हैं लेकिन वो यूनिफॉर्म नहीं है, कुछ जगह पे कुछ ज्यादा ही ग्रोथ है और कुछ जगह पे बिल्कुल भी नहीं है। तो बेसिकली जहां पे BEARD की डेंसिटी कम है हम उस एरिया को पैची एरिया भी कहते हैं। अब यार मार्केट में एक बहुत ही कॉमन मिसकंसेप्शन ये है BEARD growth के लिए कि अगर आप अपने फेस पे रेजर चला लोगे तो आपकी BEARD की ग्रोथ बढ़ जाएगी और वो यूनिफॉर्म हो जाएगी। लेकिन ये 100% रॉन्ग तरीका है, क्योंकि एक्चुअली आपके फेस पे जो हेयर फॉलिकल्स हैं वो आपकी स्किन के नीचे से आते हैं, लेकिन वो रेजर या फिर जो ब्लेड होती है वो सिर्फ स्किन के ऊपर से आपके बाल साफ करती है। तो इससे आपके फेस पे एक्स्ट्रा हेयर आएंगे ऐसा तो नहीं होने वाला, बट हाँ आपके फेशियल हेयर थोड़े हार्ड हो सकते हैं। तो आप ये चीज बिल्कुल निग्लेक्ट करें। इसकी जगह आप ये कर सकते हैं कि आप एटलीस्ट एक महीने के लिए अपने फेशियल हेयर्स को ग्रो होने दें। BEARD के अच्छी खासी लंबी लेंथ होने की वजह से आपके फेस पे जो पैचेस थे वो भर जाएंगे और ऐसा इल्यूजन क्रिएट होगा कि आपकी फुलर BEARD है। और फिर उसी BEARD को आप या तो बार्बर की हेल्प से या फिर यूट्यूब पे कोई वीडियो देख के शेप दे देना। लेकिन अगर आपकी इतनी ज्यादा BEARD growth नहीं है या फिर आप एक टीनेजर हो तो सबसे बेस्ट BEARD style आप ये रख सकते हैं कि आप अपने साइड्स में से तो एक नंबर की मशीन चला के या फिर बिल्कुल छोटे छोटे बाल रखें और उसके साथ आप अपने मुस्टैश एरिया में और चिन एरिया पे अच्छे खासे लेंथ के बाल रख सकते हैं। आपकी कन्वीनियंस के लिए मैंने एक BEARD ट्रिमिंग वीडियो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक कर दी है। Point second, pay attention to the minor details. अब भले यार आपकी BEARD की ग्रोथ कितनी भी हो, आप सबसे पहले ये ध्यान रखना कि आपके चिन के जो नीचे वाला एरिया है उस जगह पे आपकी BEARD बहुत यूनिफॉर्मली कटी हुई होनी चाहिए। आपको उस एरिया में ज्यादा डिजाइन देने की जरूरत नहीं है, बस अपने फेस को बिल्कुल स्ट्रेट रखना और एक कोम यानी कि कंघी अपने चिन के नीचे प्लेस करना, फिर उस कंघी के नीचे वाला जो पोर्शन है उसको पूरा का पूरा साफ कर देना यूनिफॉर्मली। ये पर्टिकुलर पोर्शन भी आपके फेस को अच्छा खासा डेफिनेशन देता है, इसलिए ये भी प्रॉपरली ट्रिम्ड आउट होना चाहिए। इसके साथ आपके जो चीक बोन्स पे नॉन यूनिफॉर्म BEARD हेयर्स हैं आप वो हटाएं। आप ये ट्राई करें कि आपकी चीक्स पे जो BEARD लाइन है वो आपके जॉ लाइन से पैरेलल जा रही हो उसी के एंगल में, ताकि अगेन वो आपके फेस पे और भी ज्यादा अच्छे लगे और आपके फेस को वो डेफिनेशन दे सके। Point third, stop copying others. आपके फेवरेट एक्टर ने या फिर किसी मॉडल ने कोई BEARD रखी हुई है और उस पे वो अच्छी लग रही है, डजंट मीन आप पे भी वो उतनी ही अच्छी लगेगी। बेसिकली आपको अपने फेस शेप के हिसाब से और अपने BEARD growth के हिसाब से ही अकॉर्डिंगली अपने लिए एक परफेक्ट style डिसाइड करनी है, जिसके लिए आप मेरी beard according to your face shape की वीडियो चेक कर सकते हैं मेरे चैनल पे। Point four, the worst case scenario. इसके अकॉर्डिंग अगर आपने अपने फेस शेप के हिसाब से दो या तीन BEARD स्टाइल्स ट्राई करके देख ली और मे बी आपको वो कोई भी नहीं जम रही, तो आप ये कर सकते हैं कि सबसे स्टैंडर्ड BEARD की स्टाइल्स यानी कि टेन डे स्टबल जिसमें आपके पूरे फेस पे एक यूनिफॉर्म लेंथ में BEARD होगी, या फिर आप साइड्स में से छोटे और मुस्टैश और चिन में से थोड़ी सी बड़ी लेंथ की BEARD, या फिर समटाइम्स थोड़ा बहुत लुक चेंज करने के लिए कंप्लीटली क्लीन शेवन लुक भी ट्राई कर सकते हैं अपने ऊपर, जिससे कि आप स्कूल, कॉलेज और ऑफिस में भी जाएं तो कोई आप पे ऑब्जेक्शन नहीं कर पाए। फाइनली वीडियो के बोनस टिप की BEARD growth tips के लिए आप सबसे पहले तो डेली बेसिस पे प्रोटीन और बायोटिन रिच फूड्स अपने खाने में ऐड करें। इसी के साथ होम रेमेडी के लिए आपको सबसे पहले अनियन का जूस लेना है, उसके साथ आपको कैस्टर ऑयल मिक्स करना है और फाइनली इसमें कोकोनट ऑयल मिक्स करके इससे सर्कुलर मोशन में अपने फेस पे मसाज करना और 20 टू 30 मिनट्स इसको अपने फेस पे छोड़ देना। लेकिन ध्यान रखना ये पर्टिकुलर सोल्यूशन बहुत ज्यादा टाइम कंज्यूमिंग है और इससे आपको बहुत ज्यादा ड्रास्टिक फर्क भी नहीं दिखेगा अपनी BEARD पे। तो इसके लिए आप सेकंड बेस्ट मेथड यानी कि डर्मा रोलर का यूज कर सकते हैं, जिसमें छोटे छोटे माइक्रो नीडल्स होते हैं जो आपके फेस के ब्लड सर्कुलेशन को इंक्रीज करते हैं और आपकी BEARD growth में मदद करते हैं। लेकिन ये मेथड भी बहुत ज्यादा टाइम कंज्यूमिंग है और इससे भी आपको कोई इंसेन रिजल्ट्स नहीं मिलते हैं। तो फाइनली BEARD growth के लिए जो नंबर वन मेथड है वो है द use of minoxidil. ये बेसिकली एक टॉपिकल सोल्यूशन है जो कि BEARD growth के लिए सबसे इफेक्टिव मेथड है। ये बेसिकली एक ट्रांसपेरेंट सोल्यूशन फॉर्म में आता है जिसे अगेन आपको अप्लाई करके तीन से चार घंटे के लिए अपने फेस पे छोड़ना पड़ता है। लेकिन इसको यूज करने से पहले मैं हाईली रिकमेंड करूंगा कि आप किसी डॉक्टर की जरूर से कंसल्टेशन ले लें, क्योंकि इसके थोड़े बहुत साइड इफेक्ट्स भी देखने को मिलते हैं। इसके अलावा जो सबसे सेफेस्ट और बेस्ट मिनोक्सिडिल की कंपनीज के लिंक्स होंगे वो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप उधर से जरूर से चेक कर लेना। अगर आपको मेरी beard according to your face shape वाली वीडियो देखनी है तो लेफ्ट बॉक्स पे क्लिक करना और कॉमन स्किन प्रॉब्लम्स के लिए सोल्यूशन वाली वीडियो देखनी है तो राइट बॉक्स पे क्लिक करना।